हलो फ्रेंट्स, वेलकम तो मैं चैनल मदर्स नोलेच, आज इस वीडियो में मैं आपको इस गेम का रिवी दूँगी, ये गेम बहुत ही यूसफुल है, इस गेम से आप जो है बच्चे को कलर और शेप की रिकागनेशन सिखा सकते हैं, हैंड आई कोडिनेशन सिखा सकते हैं, इस गेम के बोक्स पर ही लिखा है, लेट इम थिंक, लेट इम प्ले, इससे जो है बच्चे की जो है तिंकिंग काफी इंप्रूव होगी, खेलने में जो है बच्चे काफी टाइम स्पेंड करेगा, और काफी इनज्वाई भी करेगा, मैं आपको लास्ट में अपने तो इसमें क्या कुछ शेप दिए है तो उसमें से बच्चा जो है शेप को इडेंटिफाई करेगा तो उसमें जो है करेक्ट उसको प्लेस करेगा तो उससे जो है बचे का हैंड आई कोडिनेशन भी इंप्रूव होगा तो इस बॉक्स के अंदर है यह जैसे आपको है डिफेन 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 शेप्स दिए हैं स्टार्टिक में जो आप बच्चे को इस तरीके से शेप बता सकते हैं तो उसके बाद जो है बच्चा अपने आप जो है इनको करेगा यह डबल साइडिर कार से देखे एक साइड कैट दिया हुआ है एक साइड एक केंडल है इस तरीके से जो है यह आपका दिया हुआ है तो आपने स्क्वेर का हाफ किया, तो हमारी दो ट्रैंगल बन गी, उसके टू पोर्शन के तो इसके ज़से हमें फोर स्मॉल स्क्वेर बन गी, इस तरीके से आप पोर्शन के बारे में बता सकते हैं, तो यह बहुत ही यूजफुल गेम है, तो देखें, एक दो मैं आपको करके ब तो इस तरीके से अब देखे अब यह पार्ट और यह पार्ट यह जो है यह बचा असानी से कर लेगा उसको जो है फोड़ी सी यहां पर आएगी उसको थोड़ा सोचना पड़ेगा कि इसमें ऐसी कौनशी शेप फिक्स करी जाए कि इस पर जगह न बचे तो इसमें बचे को सोचना पड़ेगा कि कौनशी शेप लगाएं तो फिर फिर फर्स टाइम आप उसको help कर सकते हैं नेक्स टाइम उसको खुद ही सोचके करना पड़ेगा जैसे अब यहां पर पहले हम ट्राइंगल को इस तरीके से सेट करेंगे यह हो गया फिर next जो है हम इसको rectangle को इस तरीके से सेट करेंगे तो इस तरीके से यहाँ पर rectangle आगेन यहाँ पर फिर आपका triangle आजाएगा और यहाँ पर जो है square होगा यह इस तरीके से आप यहाँ पर square use करते हो नीचे आगेन जो है four small squares आजाएंगे what is this shape which shape is this tree yes very good finish हो गया finish हो गया okay next loop what is this triangle when we do half of a square we get two triangles okay okay और देखें वेराइटी भी जो pictures के मतलब यह नहीं के एक दो दी हैं 15 cards हैं आपके यह भी double sided है means आपके जो है 30 sheets दी हुई है बच्चे के enjoy करने के लिए practice के लिए means जो है एक sheet करके जो है बच्चा बोर ना हो तो इस तरीके से 30 जो है इनफ है बच्चे को shape, color, recognition के लिए hand-eye coordination की practice के लिए और quick thinking के लिए जो है यह sufficient है और इस game को जो है आप अपने बच्चे के लिए भी ला सकते है means और आप किसी के बच्चे के birthday party में जा रहे है तो यह बहुत ही अच्छा option है birthday gift के लिए इसको हम जो है कुछ educational जो है दे पाएंगे और देखे एज के बात करें तो इस game को जो है इस पे तो जो है एज जो है 3 प्लस लिखी हुए है तो शेप का concept जो है मतलब फर्स सेकंड या थर्ड क्लास तक भी रहता है तो असानी गेम को जो है आप असानी से तीन से आठ साल तक के बच्चे के लिए यूज कर सकते हैं तो ये था आज के गेम का review आप इसमें जो है बड़ी असानी से अपने बच्चे को खेल खेल में जो है shapes और इस तरीके से जो है education type से आप अच्छे से सिखा सकते हैं और आप मेरे channel के playlist पे learn how to read English का course जो है चेक कर सकते हैं उसमें मैंने basic से जो है advance तक कराया है काफि step by step बिताया है वहाँ से आप अपने बच्चे को असानी से English reading सिखा सकते हैं इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो में वीडियो को like, comment and share करना मत बूला बबाई, take care, thank you